जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम कई सारी खबरों को देखेंगे जो कि अलग अलग समाचार पत्रों से हैं। उसमें से एक है दैनिक भास्कर का समाज और राज्य के बीच अविश्वास घातक है। समाज और राज्य के बीच अविश्वास घातक है। राज्य में होता है कि सरकार, सारी जो संस्थाएँ हैं, संविधान, ये सारे राज्य के हिस्से हैं। अब यहाँ बुल्डोजर न्याय के ऊपर कुछ बातें लिखा हुआ है, इसको हम पढ़ेंगे, समझेंगे और संविधान कानून के नज़रिए से देखेंगे, भावनात्मक नज़रिए से नहीं देखेंगे। हालाँकि जो लोग पत्थरबाजी करते हैं उनके ऊपर संविधान क्या लागू होता है, उनके ऊपर बुलडोजर अगर चले तो तो सही है। मतलब एक कोई धार्मिक रैली निकल रही है, एकदम शांतिपूर्वक ढोल नगाड़े के साथ निकल रही है, किसी के ऊपर कुछ नहीं किया जा रहा है, उसके ऊपर पथराव अगर किया जाता है तो उसके घर में जा कर के बुलडोजर से उसका घर ढा दिया जाता है। तो इसमें मुझको कोई दिक्कत की बात नहीं दिखाई पड़ती है। आप पत्थर न फेंकिए, आपके घर में, आपके घर को पत्थर नहीं किया जाएगा। पत्थर फेंकें तो आपका घर पत्थर हुआ। तो इसमें मेरी मेरी दृष्टि में कोई दिक्कत नहीं है, परंतु एग्ज़ाम में अगर लिखा जाएगा तो ऐसी बातें नहीं लिख सकते, ज़ाहिर सी बात है। उसमें अच्छी अच्छी आदर्शात्मक बातें लिखेंगे, जो संवैधानिक कानूनी बातें हैं उसको लिखेंगे। हालाँकि सरकार जो कहती है कि अतिक्रमण है, अगर अतिक्रमण कोई मान लीजिए रोड है, कहा गया है कि इतना छोड़ करके घर बनाइए, यहाँ से घर बनाइए, अब कोई यहाँ से घर बना लिया तो उसका तोड़ा ही जाएगा। तो सरकार अतिक्रमण के खिलाफ जो है कार्यवाही करती है, कोई कानूनन रूप से गलत नहीं है, संवैधानिक रूप से गलत नहीं है। अगर आप अतिक्रमण क्षेत्र में घर बनाते हैं, दुकानें बनाते हैं तो उसको तोड़े जाना कोई गलत की बात नहीं है। लेकिन ये जो संपादकीय में लेखक ने लिखा है, हम इनके नज़रिए से पढ़ते हैं, कुछ सीखने का प्रयास करते हैं। बुलडोजर न्याय असंवैधानिक बुनियाद पर खड़ा है। अब मैं इनकी बातों पर टीका टिप्पणी नहीं करूंगा, ये इनकी बातें हैं। बुलडोजर न्याय असंवैधानिक बुनियाद पर खड़ा है, लिहाजा ही शुरू में यह लोगों की उत्सुकता का कारण बना तो बना हो, अब आम लोग अब आम लोग भी इसे गलत मानने लगे हैं। मैं तो नहीं मानता। यह सच है कि दशकों से न्याय में देरी से अपराधियों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं, लेकिन आज कई राज्यों की सरकारें इसका खुलेआम प्रयोग कर रही हैं। जैसे कि हरियाणा में नूह की घटना हुई मेवात में, वहाँ पे 80 परसेंट मुसलमान रहते हैं और वहाँ पे एक रैली जा रही थी जो कि जलाभिषेक की रैली होती है, हर साल हर साल निकलती है। उस शांतिपूर्वक रैली में जिसमें वृद्धजन, बच्चे, बूढ़े सब गए थे, उसके ऊपर पथराव करना, गोलियां चलाना और कूच कूच करके मार देना, ये कहाँ का न्याय है? तो अगर उनके घर में हरियाणा की जो खट्टर सरकार है अगर बुलडोज़र चलाती है तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। और सारे बुलडोज़र जहाँ जहाँ चले हैं वो सारे अतिक्रमण क्षेत्र में थे और वहाँ सब रोहिंग्या मुसलमान आकर के बसे हुए हैं, उनको उखाड़ करके फेंकना देश की सुरक्षा के लिए भी ज़रूरी था। खैर, कई राज्यों की सरकारें इनका खुलेआम <clears throat> प्रयोग कर रही हैं और जनता के एक वर्ग से, क्या जनता के एक वर्ग से यानी मुसलमानों से यूपी की तरह बुलडोजर चलाने की मांग भी उठ रही है। जनता के एक वर्ग से यानी कि हिंदू के वर्ग से यूपी की तरह बुलडोजर चलाने की मांग भी उठ रही है। यही कारण है कि एक राज्य के हाई कोर्ट ने दंगों को लेकर, एक राज्य, एक राज्य क्या होता है, एक धर्म एक वर्ग क्या होता है, सीधा सीधा लिखना चाहिए, लेकिन नहीं, एक राज्य के हाई कोर्ट यानी वही नूह वाली हाई कोर्ट, मतलब क्या कहते हैं, हाँ, हरियाणा की हाई कोर्ट ने दंगों को लेकर बुलडोजर चलाने की सरकारी कवायद पर रोक लगाते हुए प्रश्न के रूप में गहरी टिप्पणी की है। कोर्ट ने पूछा, कहीं यह एथनिक क्लीजिंग तो नहीं है? एथनिक क्लीजिंग तो नहीं है? सरकारों को यह सोचना पड़ेगा कि आईपीसी की कौन सी धारा, अब तो आईपीसी चेंज हो गया, इंडियन भारतीय दंड संहिता नहीं, भारतीय न्याय संहिता है ना, तो आईपीसी कहाँ लिख रहे हैं? आईपीसी की कौन सी धारा राज्य को किसी का घर गिराने की ताकत देती है? अब इनसे पूछो, आईपीसी की कौन सी धारा पत्थर चलाने का आ, के लिए कहती है? आईपीसी की कौन सी धारा बंदूक चलाने के लिए कहती है? आईपीसी की कौन सी धारा अतिक्रमण करने के लिए कहती है? आईपीसी की कौन सी धारा दंगा करने के लिए कहती है? आईपीसी की कौन सी धारा घरों को जलाने के लिए कहती है? अगर आईपीसी की ये सारे कोई धाराएँ ये सब करने के लिए नहीं कहती हैं तो बुलडोजर चलाने के लिए भी नहीं कहती। अगर कहती हैं तो बुलडोजर चलाना भी लिखा हुआ है फिर तो। आप गलत कार्य ना करें, आपके साथ गलत कार्य नहीं होगा, सिंपल सी बात है। बहाना है, देखिए कैसा लेखक है, इनको मूर्ख है टाइप का। बहाना है कि अनधिकृत निर्माण था, बहाना नहीं है, सच्चाई है। अनधिकृत निर्माण था। वहाँ पे जो ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं, जैसे दराज धर्मा का चैनल हो गया और कुछ चैनल हो गए, उन्होंने खुद दिखाया है, लोग खुद माने हैं कि हाँ हम सरकारी ज़मीन पर अपना ये सारा बनाए हैं, तो अनधिकृत निर्माण था। फिर वर्षों पहले बनी इमारतों के अनधिकृत होने का पता अब तक क्यों नहीं चला? सरकार शांत थी, सोची जाने दो, लेकिन जब देखी ये अनधिकृत निर्माण भी कर रहे हैं, हमारे यहाँ का खा पी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, मज़ा कर रहे हैं, हम कुछ बोल भी नहीं रहे हैं, अनधिकृत निर्माण भी किए तब भी कुछ नहीं बोल रहे हैं, ऊपर से दंगा भी करेंगे, जलाएंगे भी, तोड़फोड़ भी करेंगे, मारेंगे भी, लाओ फिर अनधिकृत निर्माण जो किए थे उसको गिरा देते हैं, इनका घर पत्थर पत्थर हो जाएगा, फिर वही पत्थर से खेलेंगे बच्चे।
घर के अनधिकृत होने का, होने के नाम पर सीधे बैक डेट में नोटिस ना कर उसे जबरन घर के दरवाजे पर चस्पा कर फोटो ले लिया जाता है। यानी सब कुछ फर्जी है है हो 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 यानी सब कुछ फर्जी। यह राज्य के प्रति, यह राज्य के प्रति जनता के विश्वास को खत्म करेगा। अरे जनता, ये जो मुस्लिम जनता है, इनको विश्वास ही कहाँ है राज्य के ऊपर? ये तो सीधा सीधा कहते हैं, उसकी आलोचना करते हैं और उनका शरीयत कानून ही ऊपर है, ऐसा खुलेआम कहते हैं। तो जनता को पहले ही कहाँ विश्वास था? उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले, उसके बाद किसी इतिहास के खंड में देखिए जनता को कहाँ विश्वास था राज्य के ऊपर, जो अब विश्वास हो जाएगा। यह राज्य के प्रति जनता के विश्वास को खत्म करेगा। जनता पहले ही विश्वास नहीं करती राज्य के ऊपर, खत्म क्या करेगा? और समाज और राज्य के बीच यह अविश्वास, मुसलमानों और राज्य के बीच यह अविश्वास प्रजातंत्र के लिए घातक होगा। ये खुद ही प्रजातंत्र के लिए घातक है, लोकतंत्र के लिए ये खुद ही घातक है। भले आज इसकी राजनीतिक लाभ मिले, लेकिन इस तरह का शासन तंत्र कालांतर में सामाजिक अराजकता को जन्म देगा। पहले ही सामाजिक अराजकता कर रखे हैं, आगे भी कर देंगे तो कोई हैरत अंगेज बात नहीं होगा।